हिमाचल प्रदेश से सांसद और कॉंगर्स पार्टी की वरिष्ट नेता प्रतिभा सिंग जी हमारे साथ है माम आज अतिहासिक दिन दो मामलों में पुरानी संसद से नई संसद में आप लोग प्रवेश करेंगे और एक बड़ी बात या रही है कि महिला अरक्षन बिल आज सरकार इंट्रोड्यूस कर सकती है दोनों चीजों पर आप क्या कहना चाहिए देखी ये बहुत बड़ी बात है कि आज हमने पार्लिमेंट में जा रहे हैं इसके लिए हम उत्साहित भी है और एक याद की पुराने भवन में भी हमने बहुत समय निकाला वो भी एक ऐसी याद है जो जिसको समरन करके रोमांचिक श्रीर हो जाता है और भावोक हो जाता है इंसान पर चलो वक्त के साथ बदलना बहुत जरूरी है और नए भवन में आज हम प्रवेश करने जा रहे हैं यह भी एक बहुत इतिहासिक मोमेंट है और जहां तक आपने महिला अरक्षन बिल की बात की है वो पहले भी यूपीय सरकार के टाइम भी यह बिल की डिमांड हुई थी पर यह हो नहीं पाया पर अगर आज होता है तो यह भी महिलाओं के लिए एक बहुत बड़ी उपलब्दी है महिलाओं के लिए अगर यह फायदे मंद है तो क्यों नहीं हम लोग सबी इसमें मिलकर इसका स्वागत करेंगे तो इंतजार रहेगा देखे जब से यह बात सामने आई है कि महिला अरक्षन बिल लाया जा सकता है तब से ही कॉंग्रेस ने स्पश्ट तोर पर यह कहा है कि व वो महिला अरक्षन बिल लेकर आई थी राजसभा से उसे पास भी करवाया गया था कैमरा पसंट प्रवीन दिक्षित के साथ जैनेंद्र एबी पी न्यूज दिल्ली